बारह, अधातुएँ। आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार 22 अधात्वीय तत्व Nonmetallic हैं, जिनमें 11 गैसें, एक द्रव है तथा शेष 10 ठोस हैं। द्रव अवस्था स्थित अधातु ब्रोमीन। अधातुएँ सामान्यतः ऊष्मा एवं विद्युत की कुचालक होती हैं। अपवाद ग्रेफाइट। हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक ज्ञात हैं, प्रोटियम 1H1 या H, ड्यूटेरियम 1H2 या D और ट्राइटियम 1H3 या T। ड्यूटीरियम के ऑक्साइड D2O को भारी जल कहते हैं। भारी जल की खोज 1932 ईस्वी में यूरे और वाशबर्न ने की थी। साधारण जल के लगभग 6000 भागों में 9 भाग भारी जल का होता है। भारी जल 3.8 डिग्री सेल्सियस पर जमता है। भारी जल के उपयोग। एक, न्यूट्रॉन मंदक के रूप में। दो, ड्यूटीरियम तथा ड्यूटीरियम के यौगिक बनाने में। तीन, ट्रेसर के रूप में। चार, आयनिक व अनआयनिक हाइड्रोजन में विभेद करने में। मृदु एवं कठोर जल, सॉफ्ट एंड हार्ड वाटर। जो जल साबुन के साथ आसानी से झाग देता है उसे मृदु जल कहते हैं और जो जल साबुन के साथ कठिनाई से झाग देता है उसे कठोर जल यानी हार्ड वाटर कहते हैं। जल की कठोरता दो प्रकार की होती है। एक, अस्थायी कठोरता, टेम्परेरी हार्डनेस। दो, स्थायी कठोरता, परमानेंट हार्डनेस। अस्थायी कठोरता, जल की कठोरता यदि जल को उबालने से दूर हो जाती है तो इस प्रकार की कठोरता अस्थायी कठोरता कहलाती है। जल की अस्थायी कठोरता उसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम की बाइकार्बोनेट धुले रहने के कारण होती है। अस्थायी कठोरता जल में बुझा चूना अथवा दूधिया चूना डालने से दूर हो जाती है। स्थायी कठोरता, जल की कठोरता यदि जल को उबालने से दूर नहीं होती है तो इस प्रकार की कठोरता स्थायी कठोरता कहलाती है। जल की स्थायी कठोरता इसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट, क्लोराइड, नाइट्रेट आदि लवणों के घुले रहने के कारण होती है। जल में सोडियम कार्बोनेट डालकर उबालने से स्थायी एवं अस्थायी दोनों प्रकार की कठोरता दूर हो जाती है। जल की स्थायी कठोरता दूर करने की मुख्य विधि परम्यूटेट विधि है। परम्यूटेट सोडियम जिओलाइट को कहते हैं। ऑक्सीजन के तीन समस्थानिक होते हैं, एट ओ सिक्सटीन निन्यानवे दशमलव छिहत्तर प्रतिशत, कॉमा एट ओ सेवनटीन जीरो दशमलव जीरो सात तीन सात प्रतिशत तथा एट ओ एटीन जीरो दशमलव दो शून्य चार प्रतिशत।
पृष्ठ तीन सौ उनसठ। ओजोन O3 ये ऑक्सीजन का एक अपरूप है। समुद्र तट से 30 से 32 किलोमीटर की ऊंचाई पर इसकी सांद्रता अधिक होती है। ये सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों, अल्ट्रावायलेट रेज के दुष्प्रभाव से बचाती है। सल्फ़र, पृथ्वी पटल में सल्फ़र की प्रतिशतता लगभग 0.05 प्रतिशत है। सल्फ़र से प्राप्त अत्यधिक महत्वपूर्ण औद्योगिक रसायन सल्फ्यूरिक अम्ल है। सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल अट्ठानवे प्रतिशत शुद्ध होता है तथा इसकी नॉर्मलता 18 एम होती है। सल्फ्यूरिक अम्ल के उपयोग एक, सल्फ्यूरिक अम्ल का मुख्य भाग उर्वरकों जैसे अमोनियम सल्फेट, सुपरफास्फेट आदि के संश्लेषण में प्रयुक्त होता है। दो, पेट्रोलियम शोधन में। तीन, संचालक बैटरी में बृहत स्तर पर। चार, डिटर्जेंट उद्योग में। पाँच, रंजक द्रव्यों, पेंट तथा रंगों के संश्लेषण में प्रयुक्त होने वाले मध्यवर्ती यौगिक बनाने में। नाइट्रोजन। आयतन की दृष्टि से वायुमंडल का 78 प्रतिशत भाग आणविक नाइट्रोजन है। वायुमंडल सहित पृथ्वी पर नाइट्रोजन का बाहुल्य भार अनुसार 0.01 प्रतिशत है। नाइट्रोजन का उपयोग वहाँ भी करते हैं जहाँ किसी निष्क्रिय गैस की आवश्यकता होती है, जैसे लोहा व इस्पात उद्योग में तनुकारक के रूप में। द्रव नाइट्रोजन का उपयोग जैव पदार्थों के लिए प्रशीतक के रूप में भोज्य पदार्थों को जमाने एवं निम्न ताप पर शल्य चिकित्सा के लिए होता है। नाइट्रोजन के यौगिकों में अमोनिया एक प्रमुख यौगिक है। इसका निर्माण हैबर विधि द्वारा किया जाता है। अमोनिया के उपयोग। एक, बर्फ़ बनाने में। दो, नाइट्रिक अम्ल के निर्माण में। तीन, यूरिया, अमोनियम सल्फेट आदि उर्वरक बनाने में। चार, सोडियम कार्बोनेट एवं सोडियम बाइकार्बोनेट के निर्माण करने में। पाँच, अमोनियम लवण बनाने में। छह, विस्फोटक बनाने में। सात, कृत्रिम रेशम बनाने में। नोट, दलहनी पौधे की जड़ों में राइजोबियम नामक जीवाणु पाए जाते हैं जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण, फिक्सेशन ऑफ़ नाइट्रोजन में भाग लेते हैं। प्रकाश रासायनिक धूम या कोहरा, फोटोकेमिकल स्मॉग। उन वाहनों को ये वाहनों तथा कारखानों से निकलने वाले नाइट्रोजन के ऑक्साइडों तथा हाइड्रोकार्बनों पर सूर्य के प्रकाश की क्रिया के कारण उत्पन्न होता है। ये सामान्यतः घनी आबादी वाले उन शहरों में होता है जहाँ पेट्रोल और डीजल वाले वाहन बहुत अधिक मात्रा में चलते हैं और नाइट्रिक ऑक्साइड एनओ निकालते हैं। इससे आँखों में जलन होती है और आँसू आ जाते हैं। ये कोहरा श्वसन तंत्र को भी हानि पहुँचता है। इस कोहरे की भूरी धुंध NO2 के भूरे रंग के कारण होती है। NO से रासायनिक अभिक्रिया द्वारा NO2 बन जाती है।
फास्फोरस। फास्फोरस प्राणी तथा वनस्पति पदार्थों का आवश्यक अवयव है। ये हड्डियों तथा जीव कोशिकाओं डीएनए में उपस्थित रहता है। फास्फोरस अपरूपता प्रदर्शित करता है। श्वेत फास्फोरस, लाल फास्फोरस एवं काला फास्फोरस इसके अपरूप हैं। लाल फास्फोरस श्वेत फास्फोरस की अपेक्षा कम क्रियाशील तथा अम्ल विलेय है। हेलोजन। वर्ग सात ए के तत्वों को हेलोजन कहा जाता है। फ्लोरीन का उपयोग। एक, इसका उपयोग UF6 तथा SF6 बनाने में होता है, जिनको क्रमशः परमाणु ऊर्जा उत्पादन तथा परावैद्युतिकी डाई इलेक्ट्रिक में इस्तेमाल किया जाता है। पृष्ठ 360। दो, एच एफ के उपयोग द्वारा क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिक तथा पॉलीटेट्राफ्लुओरोएथिलीन यानी टेफ्लॉन संश्लेषित किए जाते हैं। क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिकों को फ्रीऑन कहते हैं। इसका उपयोग प्रशीतक, रेफ्रिजरेंट के रूप में तथा एरोसोल में किया जाता है। नन स्टिक बर्तन का ऊपरी परत टेफ्लॉन का बना होता है। क्लोरीन का उपयोग अनेक कार्बनिक यौगिकों जैसे पॉलीवाइनिल क्लोराइड, क्लोरीनीकृत हाइड्रोकार्बन, औषधियाँ, शाकनाशी तथा कीटनाशी के संश्लेषण में किया जाता है। ब्रोमीन का उपयोग एथिलीन ब्रोमाइड के संश्लेषण में होता है, जिसको सीसाकृत पेट्रोल, लिडेड पेट्रोल में मिलाया जाता है। इसके अतिरिक्त सिल्वर ब्रोमाइड AgBr बनाने में ब्रोमीन इस्तेमाल करते हैं, जिसकी आवश्यकता फोटोग्राफी में होती है। निष्क्रिय गैस, नोबल गैसेस। आवर्त सारणी में शून्य वर्ग में छह तत्व हैं: helium He, neon Ne, argon Ar, krypton Kr, xenon Xe और रेडॉन Rn। ये सभी तत्व रासायनिक रूप से निष्क्रिय हैं। अतः इन तत्वों को अक्रिय गैसें, इनर्ट गैसेस या उत्कृष्ट गैसें, नोबल गैसेस कहते हैं। रेडॉन Rn। रेडॉन को छोड़कर अन्य सभी अक्रिय गैसें वायुमंडल में पाई जाती हैं। आर्गन Ar। आर्गन का उपयोग मुख्यतः उच्च तापीय धातुक्रमिक प्रक्रियाओं, धातुओं अथवा मिश्र धातुओं की आर्क वेल्डिंग में निष्क्रिय वातावरण उत्पन्न करने तथा बिजली के बल्ब भरने में किया जाता है। हीलियम He। हीलियम हल्की तथा अज्वलनशील गैस है। इसका उपयोग एक गुब्बारों को भरने में, दो मौसम संबंधी अध्ययनों के लिए, तीन ठंडी वायु वाली नाभिकीय भट्टी में, चार द्रव हीलियम का उपयोग निम्न ताप पर प्रयोगों में निम्न तापीय अभिकर्मक के रूप करते हैं। नियॉन का उपयोग। नियॉन विसर्जन लैंप व ट्यूबों, वायुयान तथा प्रतिदीप्ति बल्बों में भरी जाती है, जिनको विज्ञापन के लिए इस्तेमाल करते हैं।